आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is, soft heavy metal melts at 30 degree Celsius and is using and is used in making heat sensitive thermometers, the metal is. ठीक है, तो हमें बोला गया है कि वो मेटल कौन सी होगी। तो देखो अगर हम मेल्टिंग पॉइंट की बात करें, मेल्टिंग पॉइंट की अगर हम बात करते हैं तो देखो जो हमारा गैलियम होता है उसका मेल्टिंग पॉइंट होता है हमारा 30 डिग्री। ठीक है, जो हमारा सोडियम होता है उसका मेल्टिंग पॉइंट होता है हमारा 97। जो हमारा पोटेशियम होता है उसका मेल्टिंग पोटेशियम यानी कि के, जो हमारा इसका मेल्टिंग पॉइंट होता है वो 63 होता है। जो हमारा सीजियम होता है, ठीक है, उसका मेल्टिंग पॉइंट होता है हमारा 28। ठीक है, अगर हम इनको देखें, इनको किस तरह से लिखते हैं, सी ई सीजियम होता है, पोटेशियम होता है हमारा के, सोडियम होता है हमारा एन ए और गैलियम होता है हमारा जी ए। ठीक है, तो देखो अब यहाँ पर हमें क्या बोला गया था, soft heavy metal melts at 30 degree. ठीक है, सॉफ्ट हैवी मेटल है, मेल्ट होती है 30 डिग्री पे और is use in making heat sensitive thermometers बनाने में वो यूज आती है। तो वो क्या होगी, जिसका मेल्टिंग पॉइंट 30 होगा तो वो हमारी गैलियम है, जिसका मेल्टिंग पॉइंट हमें 30 है हमारा। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, option number first is correct. Gallium जो होगा इसका मेल्टिंग पॉइंट 30 डिग्री होता है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।